हेलो दोस्तों, आप सभी को गुलाब जामुन जैसी मीठी मीठी नमस्कार और उसी के साथ आप लोगों का स्वागत है IPO के लव ट्रायंगल शो में। एक और SME company United Heat Transfer लेके आ रही है अपना ये IPO, जहां पर हम आज इस रिव्यू वीडियो में इस कंपनी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलने वाले बेसिक से लेके एडवांस तक। तो अभी से इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर मैं स्टार्टिंग में ही इसमें अपने पर्सनल डिसीजन की बात करूं तो एक ऐसा IPO होने वाला है जिसे मैं ज्यादा अवॉइड करने की कैटेगरी में रखूंगा, इन कॉन्ट्रेरी टू स्टडी करने की कैटेगरी में। और ऐसा क्यों है वो आप लोगों को इस डिटेल्ड रिव्यू वीडियो में पता लग जाएगा। बट फाइनल डिसीजन किस तरीके से बनेगी रैंकिंग और किस तरीके से होगा फंड मैनेजमेंट, उसी के बेस पर बनेगा। बट फिर भी आप लोग एक बार इस वीडियो को देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, फिर अपने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और माइंडसेट के अकॉर्डिंग अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके कोई फाइनल एक्शन बनाइएगा। उसी के साथ साथ आप लोगों को म्यूचुअल फंड में या इंश्योरेंस सेगमेंट में किसी भी तरीके कोई भी हेल्पलाइन की जरूरत है या आप लोग चाहते हो कि being a mutual fund distributor हम आपका पैसा मैनेज करने में आपकी हेल्प करें, चाहे वो SIP हो, STP हो, SWP हो, बूस्टर STP हो या लमसम अमाउंट हो, तो आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा फोन नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे कंटेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हम कंपनी की बेसिक डिटेल की बात करते हैं तो 1995 में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। काम की बात करते हैं तो जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं इसेंशियल इक्विपमेंट जैसे कि heat exchangers, pressure vessels and process flow skids. Company के प्रोडक्ट्स यूज किए जाते हैं in petrol and diesel engine, maritime vessels, mining trucks and heavy machinery among other application. Company की दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स होने वाली है, दोनों की दोनों नासिक में होने वाली है। एज ऑफ जुलाई 31, 2024 कंपनी के पास अप्रोक्सीमेट 105 एम्प्लॉयज होने वाले हैं एंड 127 एम्प्लॉयज होने वाले कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में। ओवरऑल काम देखें, अच्छा काम और अच्छा सेगमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। अब अगर हम कंपनी के कुछ इंटरनल रिस्क फैक्टर्स की बात करते हैं तो वहां पर सबसे पहले कंपनी का मेजर रेवेन्यू आता है इनके टॉप 5 कस्टमर से। 67% का हमें देखने को मिला है 2024 में और 55% का देखने को मिल रहा है 2023 में। और ऐसे में कोई भी इनका मेजर कस्टमर लॉस होता है या वहां पर उनसे नाराज होता है तो वहां पर कंपनी के ऊपर इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। कंपनी का मेजरली काम डिपेंड होता है कुछ स्टेट्स में, जहां पर टॉप 5 स्टेट से रेवेन्यू जनरेट हो रहा है 91% के करीब का 2024 में। और ऐसे में किसी भी स्टेट में किसी भी तरीके की दिक्कत आना वहां पर, जिसकी वजह से इनकी सप्लाई में दिक्कत आती है, तो वहां पर कंपनी के ऊपर इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। कंपनी जो अपना मटेरियल सप्लाई करवाती है वहां पर टॉप 10 सप्लायर से 63% का ये मटेरियल सप्लाई करवाती है 2024 में एंड 2023 में 36% के करीब का। और ऐसे में इनका कोई भी मेजर सप्लायर इनसे नाराज होता है तो फिर से हमें कंपनी के ऊपर उसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। कंपनी का सारा बिजनेस डिपेंड होने वाला है इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में, और वहां पर किसी भी तरीके का शटडाउन होना, किसी भी तरीके को भी दिक्कत आना, या फिर लेबर की तरफ से स्ट्राइक वगैरह करना कंपनी के काम में रुकावट पैदा करेगा, जिसकी वजह से कंपनी के बिजनेस पर हमें इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंटरनल रिस्क फैक्टर हमने स्टडी करने की कोशिश करी है। बाकी आप इनके इंटरनल रिस्क फैक्टर को इनके DRHP में स्टडी आउट कर सकते हैं। अब अगर हम कंपनी के टेंटेटिव टाइम टेबल की बात करते हैं तो ये IPO open होगा 22 अक्टूबर को, क्लोज होगा 24 अक्टूबर को, अलॉटमेंट होगी 25 अक्टूबर को, रिफंड मिलने या फिर आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे शेयर फ्लोटर 28 अक्टूबर को। टेंटेटिव लिस्टिंग डेट 29 अक्टूबर की होने वाली है। फेस वैल्यू रहेगी 10 रुपीज पर शेयर की। प्राइस बैंड होगा 56 से 59 रुपीज पर शेयर का। हमें तो अप्लाई करना है 59 रुपीज। 2000 शेयर्स का एक लोट होने वाला है। टोटल इशू साइज है 30 करोड़ का, जो पूरा का पूरा होने वाला है फ्रेश इशू। NSE के SME portal पर ये IPO list होने वाला है। कोटा की बात करते हैं तो क्वालिफाइड का 50% का, रिटेल में 35% का और HNI में 15% का होने वाला है। लोट साइज में रिटेल कैटेगरी में एक लोट पड़ेगा 2000 शेयर्स का, जिसकी अमाउंट पड़ेगी 1,18,000 रुपीज की। HNI category में मिनिमम 2 लोट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, जिसकी मिनिमम अमाउंट पड़ेगी 2,36,000 रुपीज की। कंपनी के प्रमोटर्स की बात करते हैं तो वहां पर जोगेश विश्वनाथ पाटिल, विवेक विश्वनाथ पाटिल, सतानिक विवेक पाटिल एंड दुर्वा जोगेश पाटिल कंपनी के प्रमोटर होने वाले हैं। प्री इशू होल्डिंग थी 91.59% की, जो पोस्ट इशू रह जाएगी 67% की। अब अगर हम कंपनी के मेन मुद्दे की बात करते हैं, यानी कंपनी के फाइनेंशियल की, जहां पर हमें सबसे ज्यादा दिक्कतें देखने को मिली है। टोटल असेट 2022 में थे 62 करोड़ के, जो इंक्रीज होते होते 2024 तक पहुंच चुके 70 करोड़ के। कुछ ज्यादा ग्रोथ देखने को हमें नहीं मिल रही है, बट हाँ एक डिसेंट सी ग्रोइंग रेट हम बोल सकते हैं। रेवेन्यू 2022 में था ऑलमोस्ट 48 करोड़ का, 2023 में 70 करोड़ का, बट 2024 में हमें डिप देखने को मिला और 64 करोड़ का ही रेवेन्यू यहाँ पर रह चुका था, जो हमारे लिए एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2022 में था 1.5 करोड़ का, 2023 में 2.1 करोड़ का, बट 2024 में 6.2 करोड़ का। यहाँ पर 2023 से 2024 में तो हमें अच्छा खासा डिप देखने को मिला, ऑलमोस्ट 10% से थोड़ा सा कम, बट वहीं पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में इंक्रीज होते हुए देखने को मिला ऑलमोस्ट 200% के करीब का। मतलब कि यहाँ पर कंपनी के रेवेन्यू कम हुए हैं बट कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, जिसकी वजह से हमारे मन में काफी ज्यादा शंकाएं आ जाती हैं कि क्या ये फिगर्स रियल में होने वाले हैं या फिर कागजों कागजों में दिखाए गए हैं। नेटवर्थ की बात करते हैं 28 करोड़ की, रिजर्व एंड सरप्लस में 14 करोड़ का एंड टोटल बोरिंग कंपनी के पास 32 करोड़ की होने वाली है। ओवरऑल में अगर हम फाइनेंशियली बात करते हैं तो ओके ओके फाइनेंशियल बोलूंगा, क्योंकि कंपनी के रेवेन्यू हमें डिक्रीज होते हुए देखने को मिले हैं। अब अगर हम बात करते हैं क्यों आ रहा है ये IPO, तो वहां पर इनको अपने डेट की रिपेमेंट करनी है, इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है and general corporate purpose. Fundamentally checkout करने की कोशिश करते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन है 112.12 करोड़ का, ROE 8% का ओके ओके है, ROC 10% का ओके ओके है, डेट टू इक्विटी रेशियो 1.12 का हल्का सा हायर साइड है, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 8.46% का ओके ओके है, प्राइस टू बुक वैल्यू 3.69 की, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मार्जिन 11.44 का अच्छा है, बट 2023 का या 2022 का वहां पर हमें काफी ज्यादा कम देखने को मिला है, बट 2023 एंड 2022 में कितना था वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। EPS pre IPO 4.48 की, पोस्ट IPO 383 की काफी ज्यादा कम है, पी प्री IPO 13 की, पोस्ट IPO 15 की। ओवरऑल में अगर हम फंडामेंटली बात करते हैं तो ओके ओके फंडामेंटल हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। अगर हम पीयर कंपटीटर्स की बात करते हैं तो वहां पर पटेल एयरटेम्प इंडिया जिसका पीए 25 का, the Anoop engineering 35 के करीब का पीई इसका हमें देखने को मिलने वाला है। अगर हम इसके gmp की बात करते हैं तो आज के टाइम पर 11% के करीब का होने वाला है। अगर हम बात करते हैं इसकी वैल्यूएशन की according to 2025 financial year data, तो उसके बेस पर ना ही ये IPO सस्ता आ रहा है ना ही महंगा आ रहा है, बट हमने यहाँ पर कंपनी को सिर्फ education and learning perspective study किया है, किसी भी तरीके कोई भी इन्वेस्टमेंट टिप या एडवाइस नहीं है। फिर भी आप लोगों को कोई भी काम करना हो या कोई भी एक्शन लेना हो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके कीजिएगा। तो देवी और सज्जनों, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।